Hello किसान भाईयो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे चारे को जल्दी ग्रोथ में कैसे लाएए चारे को जल्दी तयार किसे करें क्युक्त आफने देखा कई बार ज्यादा पानी भन्ये बहिए से 4 जह लाल पढ़ जाता है यानी कि अगर चारह टैम से तयार नहीं होगा तो हमारा जो इस वीडियो में आपको बताऊँ है कि अगर चारह आपका नहीं चला जैसे आपने उसको पानी दिया है अगर चारह पानी ज्यादा भर दिया है या भर गया है कि अगर हम लोग चारह को पाई लगाते हैं अब जहां पर जमीने गहरी होती है या जहां पर पानी ठहने की समस्या ज्यादा होती है लेट त्यार होता है क्सान को काफी समस्याइब का सामना करना पर तरह लेट त्यार होगा तो हम चार देखनी परती है क्योंकि पश्यूगों के लिए दूद में अठी गरावट आता है तो इसलिए आपको चारह को जली तरह निगले आपको ऐसे टिक्स होता हूं जिससे कि आपका बर्सीन अगर लाल पढ़ गया है या बेड़ गया पानी के वेसे हना अगर आपने इन माइको नूट्रेंट्स या जो मैं आपको बताऊँ इस वीडियो में अगर आपने उनका प्रियोक किया तो आप यकिन मानिए आपके चारा हो दस दिन में ही काटने का हो जाएगा और आपको चारे में इस तरह की समस्या नहीं देखने मिलेंगी कि चारा चल नहीं रहा है अब हम अपने पसूप क्या खिलाएं तो इस लिए आप इस वीडियो को ध्यान से देखें तो सबसे पहले मैं आपको उदा दूँ हूं यह द दूनों को सलफर और यूरिया को यह सिंगल भी आप डाल सकते हैं तो इससे चारा जल्दी ग्रोथ में आ जाएगा और दूसरे जाया टिप्स यह है कि आप माइक्रूनूर्टेंट्स ले लें ठीक है माइक्रूनूर्टेंट्स ले ले अपनी जमीन के हिसाब से जितना आप लरी को तो चारे की किल्डत नहीं देखनी पड़ीकश क्योंकि देखा को दिखा दूंग लमसंग मैं एक दीड़ महिने का हो गया था ना चल नहीं रहाए तो मैं आपको देख है अभी 10 दिन में पूरा काटने नीं में यह दखो हम इसको काट रहें इस समय इतना बड़ा चारा हो रहा क्योंब और दस दिर पैदा अगर आप इस चारा को देखती नहीं चल नहीं रहा था ग्रोथ इसमें वुल्कुल नहीं हो रही थी हमने इसमें आप जो चीजां आपको बताई हैं इस वीडियो में हमने उनी आपको लेकर कोई परसानी ना झेलनी पड़े वीडियो देखने के लिए धन्यवाद